हेलो फ्रेंड तो आप देख सकते हो मैं आपके लिए फिर से एक न्यू जी के लेकर आ गया हूँ। ये इम्पोर्टेंट है क्योंकि हम लोग झारखंड राज्य पर लेकर मैं ये आया हूँ जी के बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो अगर आप झारखंड राज्य में रहते हो या किसी भी राज्य में रहते हो तो आपको ये इस तरह के जीके पढ़ना हो चाहिए, क्योंकि ये जीके हर एक एग्जाम में पूछा जाता है। ये चाहे झारखंड राज्य का हो या पंजाब राज्य का हो या गुजरात हो या राजस्थान हो, अलग अलग स्टेट का हम लोग को बेसिक नॉलेज होना चाहिए, सामान्य ज्ञान है ये। ओके, जीके में आपको झारखंड का सामान्य ज्ञान इस वीडियो में पूरा कवर करूंगा। तो आपसे यही रिक्वेस्ट है कि आप मेरे पूरे वीडियो को अच्छे से देखें लास्ट तक, और अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा। और अगर इस तरह का वीडियो और आप चाहते हो कि आपको डेली मिलता रहे तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए हम लोग अब क्वेश्चन के पास चले जाते हैं। हेलो फ्रेंड, तो हम लोग देखते हैं, हम लोग क्वेश्चन नंबर वन पर आ चुके हैं। देखते हैं यहाँ पर क्या है, झारखंड की राजधानी क्या है। ओके, झारखंड की राजधानी क्या है, हम लोग का आंसर क्या हो जाएगा, रांची। बिल्कुल आप इस वीडियो से बने रहे लास्ट तक, आपका झारखंड कितना नॉलेज हो जाएगा, जिससे जिसके बाद आपको झारखंड से संबंधित सारे प्रश्न आएंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट दूसरा देखते हैं, झारखंड में कितने जिले हैं। झारखंड में कितने जिले हैं वर्तमान में। ओके, जब झारखंड बना था उस समय अठारह जिले थे, और अभी देखते हैं झारखंड में कितने जिले हैं, तो चौबीस जिले हैं। झारखंड में चौबीस जिले हैं। चलिए हम लोग नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ क्वेश्चन नंबर थर्ड पर हम लोग आ गए हैं। यहाँ देखेंगे झारखंड की गंगा नदी किस जिले से गुजरती है। झारखंड की गंगा नदी किस जिले से गुजरती है, तो साहेबगंज। साहेबगंज एक आपका जिला है। ओके, आपको मैंने चौबीस जिला बताया है कि चौबीस जिला झारखंड में है, तो आप उसमें से दस का कमेंट जरूर करोगे कि दस जिला कौन कौन सा है, आप बताओगे। उसमें से एक साहेबगंज आ जा रहा है। वैसे आप लास्ट तक देखोगे तो सारा जिला से ही आपको लर्न हो जाएगा। चलिए देखते हैं अब क्वेश्चन नंबर फोर, मुख्यमंत्री की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है। हम लोग का मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन है झारखंड का भी यहाँ पर, तो उसका नियुक्ति कौन करता है झारखंड के मुख्यमंत्री का, राज्यपाल। किसी भी देश राज्य के मुख्यमंत्री का नियुक्ति राज्यपाल द्वारा ही किया जाता है। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में। तो देखते हैं यहाँ पर हम लोग का क्वेश्चन नंबर फिफ्थ आ गया, झारखंड में बिरला बिरसा आंदोलन का मुख्य केंद्र था। बिरसा आंदोलन का मुख्य केंद्र क्या था, खूंटी। खूंटी एक जिला है, वहीं उसका मुख्य केंद्र था। ओके, अभी इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग क्वेश्चन बहुत बचा हुआ है, तो आप जरूर इस वीडियो से बने रहें।
तो हम लोग यहाँ देखेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स, पारसनाथ की पहाड़ी झारखंड के किस जिले में स्थित है? ओके, पारसनाथ की पहाड़ी हम लोग वहां पर जाकर घूम भी चुके हैं, आप भी जा सकते हो वहां पर। पारसनाथ की पहाड़ी झारखंड के किस जिले में स्थित है? तो गिरिडीह, गिरिडीह राज्य में स्थित है। और कितना फीट है वो ऊंचा? तो चार हजार चार सौ चालीस। ये, ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम या आपके स्कूल के एग्जाम, अगर आप स्टूडेंट हो तो स्कूल के एग्जाम में सारे में पूछा जाता है जी के रिलेटेड। ये झारखंड है, झारखंड का है। ओके, चलिए नेक्स्ट हम लोग सेवन, क्वेश्चन नंबर सेवन पर चलते हैं। झारखंड की कुछ नदियों के नाम बताएं। झारखंड के आप कुछ भी नदियों के नाम बता सकते हैं, कोई भी नदी। ओके, मैं यहाँ पर तीन ले लिया हूँ, स्वर्णरेखा नदी, खरकाई नदी और उत्तर कोयल नदी। ओके, यहाँ पर मैं तीन नदी लिया हूँ, आप कोई भी तीन चार पाँच लर्न कर सकते हो। ओके, यहाँ पर मैं सिर्फ थ्री, थ्री लिया हूँ। तो चलिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर एट पर जाते हैं। क्या क्वेश्चन नंबर एट में हम लोग आ गए हैं, झारखंड की भौगोलिक स्थिति। झारखंड की भौगोलिक स्थिति बताना है, झारखंड कौन से प्लेस पर स्थित है, कौन सा स्थान पर स्थित है। ओके, चलो हम लोग देखते हैं भारत में, भारत में झारखंड है और वो कौन से स्थान पर स्थित है, भारत के उत्तर पूर्व भाग में स्थित है। आप गूगल कर सकते हो कि भारत के उत्तर पूर्व राज्य में, उत्तर पूर्व राज्य में अगर ये ऐसे करेंगे हम लोग इस तरह से क्रॉस करते हैं, अगर इधर पूर्व है, इधर पश्चिम, इधर इस साइड उत्तर दक्षिण, पूर्व पश्चिम उत्तर दक्षिण, तो ये देखिए उत्तर पूर्व, उत्तर पूर्व ये दोनों के बीच में स्थित है इस साइड में। ओके, तो ये हम लोग का झारखंड हो जाएगा। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन में। झारखंड की पूरब से पश्चिम की लंबाई, पूरब से पश्चिम की लंबाई कितना हो जाएगा झारखंड की? यहाँ पर आप देख सकते हो छह सौ तिरसठ, four hundred sixty three kilometre, ये आपका पूरब से पश्चिम की लंबाई है। यहाँ देख सकते हो आप, मैंने आपको बताया कि झारखंड में पूरब से पश्चिम की लंबाई तो 463 किलोमीटर। ओके, अब मैंने आपको बताया कि झारखंड अगर इस साइड से अगर आप क्रॉस करके देखोगे तो Jharkhand east west north south, यहाँ झारखंड था। तो झारखंड में पूरब से पश्चिम, अगर समझ लीजिए ये झारखंड है तो पूरब से पश्चिम, पूरब से पश्चिम की लंबाई यहाँ से लेकर यहाँ तक आपका चार सौ तिरसठ है। और यहाँ नीचे देख लेते हैं झारखंड की उत्तर से दक्षिण की लंबाई, उत्तर से अगर इस तरह से मानेंगे हम लोग, तो उत्तर से दक्षिण की लंबाई कितना, थ्री हंड्रेड एटी, तीन सौ अस्सी किलोमीटर। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोनों क्वेश्चन का आंसर आपको जरूर लर्न करना चाहिए, क्योंकि हर एक प्लेस पर हर एक जगह पर यही पूछा जाता है, तो आपको ये पढ़ लेना चाहिए। चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर इलेवन पे चलते हैं। यहाँ हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन, झारखंड राज्य का कुल क्षेत्रफल, झारखंड राज्य का कुल क्षेत्रफल। ओके, चलिए देखते हैं झारखंड का कुल क्षेत्रफल कितना है। ओके, तो seventy nine thousand seven hundred fourteen, ठीक है, उनासी हज़ार सात सौ चौदह वर्ग किलोमीटर है। उनासी हज़ार सात सौ चौदह वर्ग किलोमीटर झारखंड का कुल क्षेत्रफल। ये आप नोट डाउन करते जाइए कॉपी में, या तो स्क्रीनशॉट लेकर मोबाइल में रख लीजिए और इसे जरूर जी के कॉपी में राइट करोगे आप। ओके, चलिए नेक्स्ट हम लोग ट्वेल्व नंबर पे चलते हैं। झारखंड संपूर्ण भारत में के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? जो झारखंड है वो समझ लीजिए आपका इंडिया हंड्रेड परसेंट, अगर इस तरह इंडिया हंड्रेड परसेंट होगा, हंड्रेड परसेंट अगर इंडिया में, तो झारखंड का कितना परसेंट है? यहाँ पर अगर समझ लीजिए झारखंड है तो उसका कितना परसेंट है? तो झारखंड सिर्फ two point four two percent है। झारखंड two point four two percent में ही फैला हुआ है। ओके, झारखंड का क्षेत्रफल पूरे इंडिया में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग चलते हैं थर्टीन। तो देख सकते हो यहाँ पर हम लोग क्वेश्चन थर्टीन पे आ चुके हैं। झारखंड राज्य कौन कौन से राज्य से घिरा हुआ है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको ये जरूर पता होना चाहिए। ओके, अगर पता है तो आप बिना देखे कमेंट कर सकते हो। ओके, तो चलिए अब हम लोग जान लेते हैं झारखंड राज्य कौन कौन से राज्य से घिरा है। समझ लीजिए ये झारखंड होगा तो ये ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, ये चारों दिशा से किस कौन कौन से राज्य से घिरा हुआ है, ये हम लोग को जानना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब मैंने इंडिया में आपको बताया था कि इंडिया, इंडिया का पड़ोसी देश, ये भी पड़ोसी, झारखंड के पड़ोसी राज्य ये इसे कहा जाएगा। ठीक है, झारखंड के पड़ोसी राज्य ये सारा है। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि उत्तर से कौन है, पूरब से कौन है, पश्चिम से और दक्षिण से कौन है। उत्तर में बिहार है, उत्तर में झारखंड के जस्ट ऊपर में उत्तर में बिहार है। आप इस वीडियो को देखते चलिए, मैप का आपका क्लियर हो जाएगा सारा कि कौन राज्य कहाँ है, कौन राज्य कहाँ है। चलिए कुछ ना कुछ तो आपका जरूर क्लियर होगा यहाँ से। और मेरे साथ अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर देते हो तो हम सारा वीडियो बनाता रहता हूँ। तो आप मैप से रिलेटेड मैं हमेशा बनाता हूँ तो आपका मैप जरूर क्लियर हो जाएगा, मानचित्र। चलिए यहाँ देखते हैं। उत्तर में बिहार, दक्षिण में उड़ीसा, दक्षिण दक्षिण नीचे होता है, दक्षिण से उड़ीसा है। पूर्व में पश्चिम बंगाल, इस साइड में पश्चिम बंगाल है। आप गूगल में मैप देख सकते हो। पश्चिम में क्या है? छत्तीसगढ़ एवं उत्तर प्रदेश। ठीक है, पश्चिम में क्या है? पूरब पश्चिम, इस साइड पश्चिम है, यहाँ पर आपका छत्तीसगढ़ है इसका जस्ट नीचे, और इधर आपका उत्तर प्रदेश है। तो यहाँ हम लोग देख चुके हैं इसे। और हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन्थ में। तो यहाँ हम लोग आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन्थ में। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कुल प्रमंडलों की संख्या, कुल प्रमंडलों की झारखंड में कितने प्रमंडल हैं? झारखंड में कितने प्रमंडल है? तो फाइव। कितने प्रमंडल है? फाइव प्रमंडल है।
ओके, पाँच प्रमंडल। प्रमंडल मीन्स क्या होता है? तो चलिए मैं आपको फास्टली में बताता हूँ, एकदम फास्ट में। चलिए देखिए, इंडिया के अंदर क्या आता है? बहुत सारे स्टेट। इंडिया के अंदर क्या आता है? बहुत सारे स्टेट। ये इंडिया है, इसमें छोटे छोटे स्टेट आते हैं बहुत सारे। स्टेट मतलब राज्य, बहुत सारे राज्य आते हैं, ठीक है। राज्य के अंदर जिला आता है। समझ लीजिए ये एक राज्य है झारखंड के अंदर में 24 जिला है, ऐसे ऐसे 24 जिला। उसी तरह प्रमंडल एक होते हैं, प्रमंडल के अंदर लगभग 4 से 5 जिले, किसी में 6 जिले, किसी में 7 जिले ऐसे रहते हैं। अगर ये एक प्रमंडल है तो इसमें 6-7 जिले, किसी में ज़्यादा होते हैं, किसी में कम होते हैं। ओके, तो 5 ही प्रमंडल है। 5 प्रमंडल में हम लोग का 24 जिला जितना भी है सारा बटा हुआ है। क्लियर हो गया होगा? क्लियर हुआ तो जरूर लाइक कीजिए और वीडियो में बने रहिए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, फोर्टीन हो गया, फिफ्टीन नंबर पे यहाँ हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर 15, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा प्रखंड। मैंने 5 प्रखंड बताया आपको कि 5 होते हैं। चलिए अब देखते हैं कौन कौन से होते हैं। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा प्रखंड प्रमंडल, ओके प्रमंडल तो उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल, उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल। और कौन से प्रमंडल में कितने कितने जिला आते हैं वो मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो के दूसरे वीडियो में। इस वीडियो बना दूंगा, नेक्स्ट दूसरे दिन मैं वही बनाने वाला हूँ कि कौन से जिले में, कौन से प्रमंडल में कितना जिला है। ओके, चलिए नेक्स्ट 16 नंबर का क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पर है क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा प्रमंडल, सबसे बड़ा तो उत्तरी छोटा नागपुर का प्रमंडल, और यहाँ देख लेंगे सबसे छोटा कौन है, सबसे छोटा पलामू प्रमंडल, पलामू, पलामू प्रमंडल, यहाँ पर प्रमंडल होगा पलामू प्रमंडल। उत्तरी छोटा नागपुर का प्रमंडल सबसे बड़ा है और पलामू प्रमंडल सबसे छोटा है। बस आपको दो लड़ रखना है। ओके, और भी मैं आपको बताऊंगा। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 17 पे जाते हैं। हम्म, क्वेश्चन नंबर हम लोग 17 पे आ चुके हैं। अगर आप एक सीरियस स्टूडेंट हो और पढ़ना चाहते हो आप, तो आप इसे जरूर पढ़ते चलोगे, वीडियो को बीच में स्किप नहीं करना। ओके, चलिए क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला, कितने जिले हैं झारखंड में? चौबीस, चौबीस जिले हैं। सबसे छोटा जिला कौन सा है? रामगढ़। सबसे छोटा जिला रामगढ़ है। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन 18, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला कौन सा है? पश्चिमी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम। तो आपको बहुत सारा जिला लर्न हो गया होगा। रामगढ़ एक जिला, पश्चिमी सिंहभूम दूसरा जिला, और मैंने रांची एक बताया था वो तीसरा जिला, तो 3 जिला लर्न हो गया है और भी एक दो बता दिया हूँ। तो चलिए हम लोग इसे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19 में जाते हैं। कुल अनुमंडलों की संख्या, कितने अनुमंडल है झारखंड में? 45। कितने अनुमंडल है? 45। ओके, ये सारे में मैं वीडियो एकदम सेपरेट सेपरेट बनाऊंगा, तब आपको सारा अच्छे से थोड़ा समझ में आ जाएगा। कुल अनुमंडल अभी आपको लर्न कर लेना है 45। ओके, नेक्स्ट अब हम लोग चलते हैं 20 नंबर पे।
तो यहाँ आप देख सकते हो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है। ओके तो कुल प्रखंड की संख्या, झारखंड में कितने प्रखंड है? ये सारा झारखंड से रिलेटेड क्वेश्चन है। झारखंड में कुल कितने प्रखंड है? 260 260 प्रखंड है। ओके, झारखंड की मुख्य फ़सल क्या है? धान है। झारखंड की मुख्य फ़सल धान है। नेक्स्ट अब हम लोग चलते हैं ट्वेंटी टू पर। तो यहाँ देख सकते हो आप क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में हम लोग आ चुके हैं। झारखंड की जलवायु कैसी है? वैसे भारत की जलवायु मानसूनी है और झारखंड की जलवायु कैसी? उष्णकटिबंधीय मानसूनी। उष्णकटिबंधीय मानसूनी। ओके तो चलिए हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में। ट्वेंटी थ्री में लिखा गया है कि झारखंड में छह तरह की मिट्टी है। कौन कौन सी है? वो अगर आपको पता है तो ज़रूर कमेंट कीजिए, और नहीं पता है तो चलिए हम लोग देखते हैं कि कौन कौन सी मिट्टी होती है। तो आप आंसर देख सकते हो यहाँ कितने छह तरह की मिट्टी है कौन कौन सी है? तो लाल मिट्टी, काली मिट्टी, लेटेराइट मिट्टी, अभ्रक मूलक मिट्टी और रेतीली मिट्टी और जलोढ़ मिट्टी। जलोढ़ तो आप जानते हो बांगर और खादर होती है दो मिट्टी। तो लाल मिट्टी, काली लेटेराइट मिट्टी और अभ्रक मूलक मिट्टी, रेतीली और जलोढ़ मृदा। ओके, इतना छह तरह का मिट्टी यहाँ पर पाया जाता है। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर में जाते हैं। अभी आपको और भी जानना ज़रूरी है कि बहुत सारे जीके भी बचा हुआ है। क्वेश्चन लगभग सात क्वेश्चन और बचा हुआ है। तो चलिए हम लोग चलते हैं आगे। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पे आ चुके हैं। देखते हैं यहाँ पर क्या है। क्षेत्रफल की दृष्टि से झारखंड का देश में स्थान है। क्षेत्रफल की दृष्टि से झारखंड का देश में स्थान है। ओके, समझ लीजिए झारखंड झारखंड में तो आप जान ही रहे होंगे अभी 28 स्टेट है, क्योंकि जम्मू कश्मीर हट गया है। तो 28 स्टेट में से सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल किसका है? उत्तर प्रदेश राजस्थान का है। ओके, तो उसी तरह धीरे धीरे कम करते हुए पंद्रहवें नंबर पर झारखंड आता है। ओके, पंद्रहवें नंबर पर झारखंड आता है। क्षेत्रफल की दृष्टि से झारखंड सब देश का सबसे पंद्रहवें नंबर वाला राज्य है। नेक्स्ट है हम लोगों का question number twenty five. Twenty five में हम लोग देखेंगे कि यहाँ पर झारखंड राज्य का गठन कब हुआ था। झारखंड राज्य का गठन कब हुआ था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे आप ज़रूर पढ़े। पंद्रह नवंबर 2000, पंद्रह नवंबर 2000। और वो किससे अलग हुआ था? तो बिहार से। किससे अलग हुआ था वो? बिहार से अलग हुआ था पंद्रह नवंबर 2000। बिहार का कौन सा दिशा था, कौन सा कौन सा देखते हैं हम लोग यहाँ के दक्षिण भाग से विभाजित हुआ था झारखंड, बिहार के दक्षिण भाग से। अगर यहाँ बिहार है तो बिहार का नीचे होगा ये, क्योंकि बिहार के दक्षिण भाग तो नीचे ही आएगा, तो यहाँ पे झारखंड होगा और ऊपर में बिहार होगा। तो ये क्लियर हो गया होगा, नहीं हुआ तो इसे फिर से पॉज करके देख सकते हो फिर से वीडियो। तो चलिए हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स में।
तो यहाँ हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, झारखंड भारत का कितने नंबर वाला राज्य है? झारखंड जो बना है ना, क्योंकि जब जम्मू कश्मीर अलग नहीं हुआ था तभी झारखंड बना, तो हम लोग को उस समय उनतीस राज्य था। तो झारखंड भारत का कितने नंबर वाला राज्य है? तो अट्ठाईसवां राज्य है, अट्ठाईस नंबर पे झारखंड बना था। ओके, दो हज़ार, दो हज़ार में, पंद्रह नवंबर दो हज़ार में झारखंड बिहार से अलग हुआ, तो ये अट्ठाईसवां राज्य बना था। उनतीसवां राज्य कौन था? अगर आपको पता है तो ज़रूर कमेंट कीजिए। चलिए मैं आपको बता दे रहा हूँ, तेलंगाना था, तेलंगाना जो आंध्र प्रदेश से अलग होकर बना था। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन पर चलते हैं। अगर अच्छा लग रहा हो तो ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इससे जुड़ने इस तरह के जीके रिलेटेड क्वेश्चन के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन आ गया, झारखंड का सबसे अधिक जनसंख्या वाला जिला। जानते हो आप झारखंड में सबसे अधिक जनसंख्या वाला जिला, चूंकि झारखंड का राजधानी रांची है इसलिए रांची में बहुत सारा जनसंख्या है, क्योंकि सभी लोगों को रोजगार बहुत सारे मिल जाते हैं यहाँ पर, इसलिए यहाँ पर सभी लोग अलग अलग रामगढ़, पलामू, चतरा ये सबसे यहाँ पर आते हैं काम ढूंढने के लिए। ओके, तो हम लोग यहाँ देखते हैं झारखंड में सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य जिला रांची है, रांची है। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी एट, सबसे कम जनसंख्या वाला झारखंड के जिला, झारखंड में कौन सा ऐसा जिला जो सबसे कम जनसंख्या है उसमें? लोहरदगा, लोहरदगा हो गया। नेक्स्ट हम लोग का क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन में आते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पर हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन में आ चुके हैं। झारखंड के सबसे अधिक लिंगानुपात वाला जिला, लिंगानुपात वाला जिला पश्चिमी सिंहभूम एक हज़ार पाँच है। ओके, एक हज़ार पुरुषों पर एक हज़ार पाँच महिला है, पश्चिमी सिंहभूम। ओके, झारखंड के सबसे अधिक लिंगानुपात वाला जिला यह है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं झारखंड के सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला धनबाद है, नौ सौ नौ है। यहाँ पर हम लोग का वीडियो एंड होता है। मैं आपको बस इतना ही कहना चाहता हूँ कि अगर अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक कर दीजिए और दो चार फ्रेंड को ज़रूर शेयर कीजिए, क्योंकि आपको फ्रेंड को भी जानने का ये अधिकार है झारखंड में अगर रहते हो तो, और अलग राज्य में भी रहते हो तो आप इसे शेयर कर सकते हैं। और इसी तरह के और भी नॉलेजेबल वीडियो के लिए आप Raj Classes चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। इस वीडियो को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को जरूर क्लिक कीजिए नोटिफिकेशन डेली पाने के लिए। Thank you.